Good morning students, students, today is your class related to English reader, okay, yes, your chapter number 4th and chapter name of brotherhood, what's the name, brotherhood, हाँ तो students आपके chapter का नाम है brotherhood याने बाइचारा इस chapter के बारे में हमने पहले भी पढ़ा है और अपन आज भी इसी chapter के बारे में पढ़ेंगे ओके यास जितना पढ़ा इन से आज आगे वाला पढ़ेंगे हाँ तो यहाँ सिधा screen की तरफ देखी यहाँ से अपने पढ़ लिया था याने अपने ये chapter एक page याने complete वन पेज याने complete कर दिया था आज अपन यहाँ से start करेंगे ओके जस हाँ गो अवे चले जाओ this is my toy now अब यहाँ मेरा खिलोना है इस chapter में एक Ellie नाम का लड़का है उसके पास खिलोने हैं बहुत सारे और वो जब भी कहाँ पर भी खिलने जाता है तो वह हमेशा अपने खिलोनों के साथ जाता है याने एक बार वो फुटवल खिल रहा था और पास वाले बैंच पर उन्होंने ये दोनों खिलोने रखे और एक बिल्ली आई एक खिलोने को लेकर गई और दुसरा खिलोना था वो उसको बचाने के लिए उस बिल्ली के पास जाता है और कहता है कि उसको दे दो तो बिल्ली उसे कहती है कि चले जाओ, go away, चले जाओ फिर आगे क्या कहती है, this is my toy now, अब यहां मेरा खिलोना है फिर आगे क्या कहती है, find a now, one for you, तुम तुमारे लिए नया खिलोना खोजो बिल्ली ने कहा, कि अब तो यह मेरा हो गया, तुमारे लिए कोई दूसरा खोजो फिर आगे क्या होता है, scrammed the cat, cat ने चला आते हुए कहा, यानि cat चलाई रोनी और बगगी बॉथ स्टार्टेड क्राइंग रोनी और बुगई दोनों रोने लगे, अब बिल्ली ने ऐसे कहा, तो वो तो दोनों खिलोने जो रोनी और बुगई थे, वो क्या कर गए, रोने लगे यानि उसका जो best friend था, वो बिल्ली ने लिया इसलेवा क्या कर रहे थे, रो रहे थे फिर आगे क्या होता है, रोनी एश्योर्ड बूगी डैट ही विल सेव हिम रोनी ने बग्गी को आस्वासन दिया कि वह उसे बचा लेगा अब बिल्ली भी सुन रही है और उसने कहा किसने कहा रोनी ने बग्गी इसको कहा कि मैं तुम्हें किसी भी हालत में बचा लोंगा याने उसको विश्वास दिला याने आस्वासन दिया फिर आगी क्या होता है after a few minutes कुछ मिनटों के बाद the cat come down the tree and went away to find some foods बिल्ली पेड के नीचे आई और कुछ खाने को खोजने चले गए याने बिल्ली भुखी थी तो वह पेड के नीचे उतरी और खाना डुंडने याने खोजने चले गए फिर आगे क्या होता है in the meantime इसी बीच रोनी प्लेंड रोनी प्लेंड to get बग्गी डाउन from the tree इसी बीच रोनी ने बुग्गी को पेड से नीचे उतरने की योजना बनाई क्या बनाई योजना उसने ये योजना बनाई कि तुम नीचे कुदो और मैं तुमें पकड लूँगा याने उसने किसी भी हाला में एक ऐसी योजना बनाई ताकि वहाँ नीचे आ सके फिर आगे क्या होता है jump off the tree क्या गोला पेड़ से कुदो फिर आगे I will catch you मैं तुम्हें पकड लोंगा sorted Ronnie Ronnie चिलाए यानि Ronnie ने कहा कि तुम जल्दी नीचे कुदो मैं तुम्हें पकड लोंगी और तुम्हें कुछ भी नहीं हो रहे दोंगी आप तुम्हें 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 जल्दी नीचे उतरिये क्योंकि बिल्ली है वो क्या कहां गई है खाना खाने गई है यानि वहां खाना डुनने गई है तब तक अपन चले जाते हैं फिर आगे क्या होता है आगे I am afraid to falling from such a high इतनी उच्चाई से गिरने से डरता हूँ उसने कहा कि रोनी ने कहा कि मैं इतनी उच्चाई से गिरने से क्या करता हूँ डरता हूँ यानि वह इतनी उच्ची पेड़ पर ले गई थी बिल्ली कि वह कुदे तो उसको क्या लग रहा था डर लग रहा था फिर आगे क्या होता है सेड बग्गी यानि सेड बग्गी ने कहा Trust me I like you brother क्या कहा Trust me विश्वास करो I like your brother मैं तुमारे बाई की तरह हूँ And you will be saved मैं तुमें क्या उसने कहा I will Save मैं तुमें शुरुक्षीत पकड लोंगा इसने कहा बग्गी ने कहा कि मैं तुमें So Ronnie ने कहा कि मैं तुमें पकड लोंगा फिर आगे क्या होता है बग्गी jumped off the tree and Ronnie saved him बग्गी ने jump यानि kuddy kud गई और Ronnie ने उसे बचा लिया अब वो पेड़ के उपर थी बग्गी पेड़ से kud गई और Ronnie ने उसे बचा लिया ने बग्गी वो पेड़ के उपर थी इतनी उपर थी फिर भी वो जैसे ही कुदी तो Ronnie ने उसे बचा लिया, क्या किया बचा लिया, फिर आगे क्या होता है, देखिए यहां से बाथ आफ दा बाथ आफ देम स्कैब्ड विफोर दा कैट एराइवड बिल्ली के आने से पेले दोनों भाग निकले यानि दोनों ने प्लैनिंग तो बनाई हुई थी जैसे ही बिल्ली आने ही वाली थी कि वे दोनों क्या हो गए भाग गए वहां से फिर आगे क्या होता है दे रन एंड वेंट बेक टू दबेंच वेर अली हैड लेफ्ट देम वे दोड़कर वापस उसी बेंच पर गए जहां पर अली ने उसे रखा था याने अली को पता ही नहीं था कि इन दोनों के साथ क्या हुआ है फिर जैसे अली तो फुट बॉल खेल रहा था और वे दोनों वापस दोड़कर उसी बेंच पर आ गए जहां पर अली ने उसको बिठाया था फिर आगे क्या होता है अली अली कम बैक एंड सो देम शिटिंग ओन दा बेंच पीच्फोल अली वापस आया और उन्हें सांती से बेंच पर बैठे देखा याने अली ने आया जैसे गैम खिलकर आया वापीस तो उसने देखा कि सांती से दोनों बैठे हैं क्या कर रहे थे सांती से बेठे हुए उसने देखा फिर आगे क्या होता है next day याने अगले दिन Ellie was going to the dentist Ellie दंत सिकत्सक के पास जा रहा था dentist याने क्या होता है दंत सिकत्सक याने दातों का डक्टर dentist के पास जा रहा था he took them with him वहाँ उन्हें अपने साथ ले गया याने वो तो खिलोना से इतना प्यार करता था कि वहाँ कही पर भी जाता था तो वहाँ दोनों को साथ ले जाता था याने उसके फैवरिट खिलोने थे तो वो जै डक्टर के पास भी जा रहा था तो भी ये दोनों क्या थे साथ में थे फिर आगे क्या होता है On their way to the doctor डॉक्टर के पास जाने पर जैसे वहाँ पर पहुँचे Ellie was holding Ronnie and Boogie there Boogie near the windows of the car Ellie car की खिड़की के पास Ronnie और Boogie को पकड़े हुए थे यानि वहाँ जैसे कार से गया तो खिलो ने उसके हाथ में कार की खिड़की के पास पकड़े हुए थे यानि कार की खिड़की आती है तो उसके पास ज़स्ट पकड़े हुए थे फिर आगे क्या होता है Suddenly, अचानक He lost grip of Ronnie यानि Ronnie हाथ से क्या हो गया छूट गया यानि हाथ के जो पकड़ रखी हुई थी यानि पकड़ा हुए थे वो क्या हो गई छूट गई फिर आगे क्या होता है Ronnie was about to fall off the window Ronnie खिड़की से नीचे गिरने ही वाला था क्या करने वाला था? गिरने ही वाला था गिरा नहीं था भी गिरने ही वाला था बट बुग्गी स्क्रैच्ड ही हाड हैंड आउट अच्छानक उन्होंने रौनी को स्वरी बग्गी बट बग्गी स्क्रैच्ड ही हैंड आउट लेकिन बुग्गी ने हाथ बढ़ा लिया अब दोनों इतने पक्के दोस्त बन गए थे पहले तो इन दोरों के भी छोड़ी चल रही थी कि वो कह रहा था कि मैं बड़ा और वो कह रहा था कि मैं बड़ा बट फिर दोनों आपस में क्या हो गए थे फ्रेंड हो गए थे तो जैसे ही वो कार के खीड़की से गिरने ही वाला था कि Ronny ने उसको पकड़ लिया क्या कर दिया पकड़ लिया He catch hold on of Ronny before the cold fall out of the car यानि जैसे ही वो car से नीचे गिरने वाली थे तो उसने हाथ से क्या कर लिया पकड़ लिया Ellie was surprised to see how boogie and Ronny were holding hands फिर आगे क्या होता है अली यहां देखकर हैरान रहे गया कि बुग्गी और रोनी कीस तरह से हाथ पकड़े रहे यानि अली को इतना पालम नहीं था कि वह हाथ से छूट गया और वह गिर जाएगा प्रंतु इसका फ्रेंड था साथ में उसने तुरंत हाथ बड़ा लिया और उसे गिरने से पहले क्या कर दिया बचा लिया और यहां देखकर एली भी एरान रहे गया कि उसने कीस तरह हाथ पकड़ रहे है फिर आगे क्या होता है हावेवर हलांकी ही कंटीनियूड तू प्ले देम विथ हालांकी उन्होंने उसके साथ खेलना जारी रखा याने वो खेलने जा रहा था तो उसने उसके साथ जारी रखा जैसे वह गिरने वाला था उसके फ्रेंड ने उसको पकड़ लिया था रोनी विंक्ड एड़ अधार बुग्गी और रोनी एक दूसरे पर जप्टे यानि ऐसे जप्टे जैसे आपको किसी को कुई कश्ट में हो अपन बचाते हैं इसी तरह जप्टे ओके यास आगे क्या होता है स्टुडेंट्स अपन यहां से नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे आई चैप्टर थोड़ा लॉंग है इसलिए अपन उसको शॉर्ट शॉर्ट में करके पढ़ रहे हैं हाँ आपके रहे होमवक की बात तो होमवक आपको मिट्स और परेंट्स एप पर मिल जाएगा ओके और होमवक में आपको पता ही है वर्ड गेलेरी यानि इस पिलिंग्स आपको दी जाएगी उसको आपको लर्न करना है एंड राइट करना है ओके यास और अपन यहां से नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे ओके तो थैंक यू स्टूदेंट्स बाइबाए